Hello students, good morning. How are you? Let us start again with unit number 3 and the topic is electrolytic cell and electrolysis. देखिए आज का टॉपिक हमारा रहेगा ELECTROLYTIC CELL और ELECTROLYSIS क्या होता है, इसके बारे में हम कंप्लीटली स्टडी करेंगे डिटेल के अंदर। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बड़ा सिंपल टॉपिक आपको सिंपली बताया जाएगा। ELECTROLYSIS क्या होता है बच्चों, आप जानते हो अच्छी तरह से, विद्युत अपघटन। इलेक्ट्रो का मतलब क्या होता है बच्चों, इलेक्ट्रिसिटी, और लाइट लिसिस का मतलब क्या होता है भाई, ब्रेकिंग ऑफ केमिकल कंपाउंड। जैसे मेरे पास NaCl है, क्या है मेरे पास NaCl। मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, एक इलेक्ट्रोलाइटिक कोई भी मेरे पास एक वेसल है, इसके अंदर मैंने वाटर भर लिया भाई और उसके अंदर साल्ट डाल दिया। NaCl एक कंपाउंड है, ये डाल दिया मैंने। तो जैसे ही मैं इसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट पास करवाता हूँ NaCl के अंदर, इस एक्वस NaCl के अंदर, तो क्या होगा, जो इलेक्ट्रिसिटी है हमारी इलेक्ट्रिक करंट है वो इसको ब्रेक कर देगा। ये हमारे क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट का काम करेगा बच्चों ये NaCl यहाँ पे, और ये इलेक्ट्रोलाइट क्या है, आयंस में ब्रेक हो जाएगा, जिसकी वजह से इसमें करंट फ्लो करना स्टार्ट कर देगा। दैट इज़ कॉल्ड, इसको क्या बोलते हैं हम, ELECTROLYSIS। ELECTROLYSIS भी बोल सकते हो आप इसको। तो देखो मैंने डिफाइन कर दिया यहाँ पर। इट में define is the process of decomposition means टूटना। It is a it is defined as a process of decomposition of electrolyte by the passage of electricity through its aqueous solution और मोल्टन और फ्यूज स्टेट। क्योंकि बच्चों सी, सिंपल सी बात है, अगर फ्यूज सॉल्यूशन ना हो या मोल्टन या फिर एक्वस सॉल्यूशन ना हो तो साल्ट जो है ना सॉलिड स्टेट में कोई भी ये है इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं करता, इसलिए बोला गया इसके अंदर ये। अब आओ ELECTROLYTIC CELL क्या होता है, एक ऐसा डिवाइस जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को किस में कन्वर्ट करता है, केमिकल एनर्जी में, उसको क्या बोलते हैं हम, ELECTROLYTIC CELL। पहले हमने पढ़ा था कौन सा, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल। वो क्या था बच्चों, वो था इलेक्ट्रो जो केमिकल एनर्जी को किस में कन्वर्ट करता था, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर। अंडरस्टैंड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब इसकी कंस्ट्रक्शन, इसमें क्या क्या होता है और हमारे पास इसमें किस तरह का अपरेटस हम यूज करते हैं। तो चलिएगा इसमें समझिएगा क्या क्या चीज़ें हमारी यूज होती है। तो सबसे पहले हम इसमें डिस्कस करते हैं apparatus use to bring about electrolysis is called ELECTROLYTIC CELL। ऐसा अपरेटस हमारा जिसमें हम इसको कम्प्लीटली सॉल्व करते हैं तो इसको क्या बोलते हो आप, ELECTROLYTIC CELL बोलते हो, जिसमें ELECTROLYSIS को समझते हैं। इसके अंदर एक नॉन कंडक्टिंग इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक होता है बच्चों। देखिए आगे बढ़ते हैं, ये देखो डायग्राम, एक बार मैं समझाता हूँ आपको इसमें क्या क्या है। इस डायग्राम में देख सकते हैं यहाँ पे एक टैंक है बच्चों, ये रहा टैंक हमारा बाहर है जो, ये एक इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक होता है। इस टैंक की बात अगर मैं करूँ तो ये नॉन कंडक्टिंग टैंक है बच्चों। कैसा टैंक है? नॉन कंडक्टिंग, क्योंकि यहाँ पर एक्चुअली क्या है, इसमें जो करंट पैसेज होगा तो वो एक एनर्जी इसमें स्टोर हो जाएगी। अगर ये कंडक्टिंग होगा तो मैं इसको टच करूँगा तो सारी एनर्जी ख़त्म हो जाएगी इसकी, है ना, इसका करंट कम हो जाएगा। तो देख सकते हैं आप इसके अंदर क्या क्या है। इसमें दो तरह की रोड, दो रोड ली गई हैं, जबकि रोड हमारी सेम मटेरियल की हैं। सपोज करो ये प्लेटिनम की रोड मान ली मैंने यहाँ पे, अगर किसी की ना दे रखी हो तो आप प्लेटिनम इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट की मान सकते हैं। एक मेरा एक एनोड है और एक मेरे पास यहाँ पे कैथोड है बच्चों। बैटरी का जो पॉजिटिव सिरा है, पॉजिटिव टर्मिनल है, वो किससे जुड़ा हुआ है? एनोड से। इसका मतलब यहाँ एनोड मेरा कैसा हो गया? पॉजिटिव। और यहाँ पे कैथोड मेरा कैसा हो गया भाई? नेगेटिव, क्योंकि बैटरी का जो नेगेटिव एंड है, नेगेटिव टर्मिनल है, वो किससे जुड़ा हुआ है? कैथोड से। और इसके अंदर भरा जाएगा क्या? एक इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट हमने इसमें मान लो भर दिया कुछ भी, सपोज करो, तो इलेक्ट्रोलाइट क्या करेगा? एनायन और कैटायन में टूटेगा, ब्रेक होगा। जैसे ही हम इसको करंट अप्लाई करेंगे इसके अंदर, तो एनायंस और कैटायंस दो तरह के आयन इसमें बनेंगे। सपोज करो इसमें एनायन बन गए, तो एनायन कहाँ जाएँगे बता सकते हैं ना आप इसमें? वेयर do anion गो, कहाँ जाएँगे एनायन बताओ? एनायन जाएँगे पॉजिटिव सिरे की तरफ, और पॉजिटिव मेरा यहाँ पे बच्चों एनोड है, तो anions travel toward the anode and cations C for positive charge, cations travel toward the cathode. और ये भरा हुआ है, मैंने नीचे से किया हुआ आपको इसमें, इसके अंदर क्या भरा हुआ भाई? एक्वस या मोल्टन इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। और ये मैंने बता दिया जो टैंक है मेरा नॉन कंडक्टिंग है। तो सारी चीज़ें मैंने लिख दी, इसमें आप पढ़ सकते हैं। It consist of a non conducting electrolytic tank in which the molten और aqueous electrolyte is taken. Two two metal rods anode and cathode are dipped into it. इसमें दो रोड डूबी हुई हैं, आप देख सकते हैं। The first rod is acting as anode, second rod is acting as cathode. <clears throat> चलिए आगे देखिए। Are connected to a battery, और ये दोनों के दोनों एक बैटरी से जुड़ी हुई है। Hence the electrode connected to the positive terminal of the battery is called anode and negative terminal of the battery is called cathode. When we switch on the circuit, तो इसमें जब हम सर्किट को स्विच ऑन करते हैं तो इसमें कुछ रिएक्शंस होती हैं। एक्चुअली electrolysis होता है, जो भी इसमें प्रक्रिया है। electrolysis का मतलब मैंने बताया था ना आपको कि जो इलेक्ट्रोलाइट है वो क्या है, आयनों में टूट जाता है और एक इलेक्ट्रिसिटी को एक पैसेज का रास्ता दे देता पास होने का। तो electrolysis होता है, केमिकल एनर्जी हमारी जनरेट होती है इस तरह से। तो बच्चों बताओ क्या होगा इसमें प्रोसेस? एनोड पे क्या होगा? एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है हमेशा। तो ऑक्सीडेशन एनोड हमारा, एनोड पे क्या है? एनायंस है। एनोड की तरफ कौन आया था अभी? एनायन आए थे ना जिस पे नेगेटिव चार्ज था, क्योंकि एनोड हमारा खुद यहाँ पे कैसा था? पॉजिटिव। तो बताओ एनोड के पास इलेक्ट्रॉन है तो क्या करेगा वो? ऑक्सीडेशन, इलेक्ट्रॉन का लॉस करेगा। तो यहाँ पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन आप देख सकते हैं, ए नेगेटिव ए प्लस यानी इलेक्ट्रॉन्स। एट कैथोड क्या होगा बच्चों? रिडक्शन। रिडक्शन किसका होगा? कैथोड की तरफ कौन गया था? कैटायन। तो कैटायन का क्या होगा? रिडक्शन। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप इसको याद करो। तो यहाँ पे आप इसका रिडक्शन देख सकते हैं। ये प्रक्रिया मैंने समझाई आपको।
ठीक है ना। ये है एक तरह का क्वालिटेटिव एनालिसिस बच्चों, क्वालिटेटिव एनालिसिस। क्वांटिटेटिव पढ़ेंगे हम फैराडे के लॉ में। फैराडे के दो लॉज हमारे पास इंपॉर्टेंट रहेंगे और एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। Faraday's first law of electrolysis and Faraday's second law of electrolysis, ठीक है। तो ये लॉज हमारे इसमें, तो चलिएगा देखिएगा आगे हम करते हैं। मैकेनिज्म क्या है बच्चों इसका, मैकेनिज्म मीन्स कैसे वर्किंग करता है ELECTROLYTIC CELL या ELECTROLYSIS का मैकेनिज्म भी आप इस टॉपिक को बोल सकते हैं। तो जब इलेक्ट्रोलाइट हमारे इलेक्ट्रोलाइट क्या हो सकते हैं बच्चों, एसिड बेस और साल्ट, है ना, is dipped in the water. जब इलेक्ट्रोलाइट को मैं वाटर में डीप करता हूँ, डुबोता हूँ, और टेकन इन मोल्टन स्टेट, या फिर इनको मोल्टन स्टेट में घुली हुई अवस्था में, द्रवित अवस्था में मैं लेता हूँ, electrolytes dissociate into the positive and negative ion. वही चीज़ बता रहा हूँ आपको मैं जो इसके अंदर हुई है। तो जो इलेक्ट्रोलाइट मेरे हैं वो किसमें टूट जाएँगे, पॉजिटिव और नेगेटिव आयन में। पॉजिटिव आयन हमारे यहाँ पे कैटायन बोल दिए मैंने और नेगेटिव आयन यहाँ पे मैंने बोल दी एनायन है। Understand. Are passing on passing current, जैसे ही करंट पास करवाओगे पॉजिटिव चार्ज आयन जो है टुवर्ड कैथोड की तरफ मूव करना शुरू कर देगा, नेगेटिव चार्ज आयन मूव करना शुरू कर देगा किसकी तरफ, एनोड की तरफ। On reaching their respective electrode, जैसे जैसे ये आयन उनके इलेक्ट्रोड्स के पास पहुंचेंगे, एक कैथोड के पास एक एनोड के पास, आयन क्या करेंगे बच्चों, आयन लॉस देयर चार्ज, अपना चार्ज डिस्चार्ज करने की कोशिश करेंगे ये आयन। अब डिस्चार्ज कैसे करेंगे, उनको न्यूट्रल होना है। अगर ऑक्सीडेशन ये एनोड पे जो है तो उसका ऑक्सीडेशन होगा, वो क्या है, by loss of electron discharge करेगा, और जो कैथोड पे होगा वो by gain of electron discharge करेगा। दोनों को इस तरह से डिस्चार्जिंग इसमें देखी गई है, ठीक है। तो चलिए, the cation accept electron from the cathode to become neutral species और इन एनायन लॉस कर देंगे। Thus oxidation occurs at the anode. तो सिंपली आप बोल सकते हो ना, एनोड पे ऑक्सीडेशन हो जाएगा और कैथोड पे क्या हो जाएगा बच्चों, रिडक्शन हो जाएगा। इस तरह से जनरेट करेंगे केमिकल एनर्जी वो। ये थी इसकी वर्किंग। अब आप याद रखें कुछ पॉइंट इसमें लिखे हैं मैंने कि कौन कौन से फैक्टर हैं जिसके ऊपर इलेक्ट्रोड पोटेन इलेक्ट्रोड डिपेंड करता है, किस तरह की वैल्यू चेंज होंगी। एक तो नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट बच्चों, इलेक्ट्रोलाइट दो प्रकार के होते हैं, एक इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट और एक एक्टिव इलेक्ट्रोलाइट। तो बताओ इसमें इलेक्ट्रोलाइट हमारे, सॉरी इलेक्ट्रोलाइट नहीं होती ये, इलेक्ट्रोलाइट में क्या है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, वीक इलेक्ट्रोलाइट। भाई जैसा इलेक्ट्रोलाइट होगा ना उसी के अकॉर्डिंग वो क्या होगा, डिसोसिएशन होगा, उसका आयनों में टूटेगा। मीडियम ऑफ इलेक्ट्रोलाइट जिसमें हमने डाला है वो मीडियम कैसा है, एक्वस है, वाटर इसमें डाला है, या वैसे ही हमने उस मोल्टन बना दिया उस इलेक्ट्रोलाइट को, वैसे मेल्ट कर दिया by the help of electricity, ठीक है ना। कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, अब इलेक्ट्रोलाइट हमारे दो प्रकार के हैं भाई इसके अंदर, एक तो कंसंट्रेटेड इलेक्ट्रोलाइट मतलब जिसमें कम वैल्यू है उसकी, एक डाइल्यूट जिसकी कंसंट्रेशन कम है, कंसंट्रेटेड ज़्यादा कंसंट्रेशन वाला, डाइल्यूट हमारा जिसमें पानी ज़्यादा है यानी वो कम कंसंट्रेशन वाला, ठीक है। तो बता दिया मैंने आपको नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट पे यानी कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करता है, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोड पे डिपेंड करता है। इनर्ट इलेक्ट्रोड अगर है प्लेटिनम ग्रेफाइट, या फिर एक्टिव इलेक्ट्रोड हमारा है कॉपर जिंक सिल्वर, तो इस पर डिपेंड करता है ये। अब इसके कुछ रूल हैं भाई बच्चों, ये टॉपिक मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, क्योंकि कुछ देर में आपसे फिर सोल्व भी करवाए जाएंगे कि इस ये ELECTROLYTIC CELL मैंने ले लिया एन ए सी एल का, और इसमें मैंने क्या किया, इसको मोल्टन स्टेट में लिया है, एक्वस में लिया है, डाइल्यूट में लिया है, कंसनट्रेटेड में लिया है। तो अलग अलग केस बताऊंगा आपको मैं सभी के, और आपको सेल वो बनाने आ जाएंगे। फिर ELECTROLYTIC CELL को बनाना बहुत ज़रूरी होता है। बनाने में करना क्या होता है, एनोड पे क्या रिएक्शन हुई, कैथोड पे क्या रिएक्शन हुई, और फिर ओवरऑल रिएक्शन क्या हुई, ठीक है। तो चलिए कुछ रूल हैं इसको फॉर्मेट करने के, वो आपको बता दूं मैं। एज्यूम इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट, इसने बोला आपको जब तक कोई मेंशन ना किया जाए कि ये इलेक्ट्रोड कॉपर है, इसमें कॉपर की रोड डली हुई है, जिंक की डली हुई है, तो आप इसको प्लेटिनम का मान लें, कोई दिक्कत नहीं। इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट प्लेटिनम का मान लें, क्योंकि सेम मेटल के बने होते हैं ELECTROLYTIC CELL के अंदर, दोनों इलेक्ट्रोड सेम के होते हैं, जबकि दूसरे जो प्रोसेस था ना इलेक्ट्रोकेमिकल, उसमें अलग अलग थे। Try to write the anode reaction first, कोशिश करो एनोड की रिएक्शन पहले लिख लो। In case of active electrodes, जो एक्टिव इलेक्ट्रोड्स हमारे, उनके केस में क्या है, all reaction stops, electrode themselves start oxidising. जब सारी रिएक्शन रुकती है ना तो अपने आप ही इलेक्ट्रोड क्या कर देता है, ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग होना शुरू हो जाता है, ठीक है। जब सेल करेंगे तो पढ़ेंगे हम। चलिए करते हैं केस फर्स्ट हमारा यहाँ पे लिया गया है। मोल्टन इलेक्ट्रोलाइट्स लेता हूँ पहले मैं, electrolysis करूँगा एन ए सी एल का, मोल्टन स्टेट में लिया गया है, प्लेटिनम इलेक्ट्रोड मैंने रख लिया। ये सपोज करो ये वाला इलेक्ट्रोड मेरा प्लेटिनम का, ये भी प्लेटिनम का। अब एनोड यहाँ पे ये किसकी तरह बिहेव करेगा बच्चों, एनोड की तरह, क्योंकि पॉजिट-, ये पॉजिटिव प्लेट से जुड़ा हुआ है। ये किसकी तरह बिहेव करेगा, कैथोड की तरह, किससे जुड़ा हुआ है, नेगेटिव प्लेट ऑफ बैटरी। चलिए बिल्कुल सिंपल प्रोसेस होगा। बताओ क्या डाला हुआ है इसके अंदर, मोल्टन एन ए सी एल। तो दो तरह के आयन होंगे ना इसमें, एक तो एन ए प्लस बच्चों और दूसरा सी एल माइनस। तो बताओ एन सी एल माइनस किसकी तरफ जाएगा, एनोड की तरफ, क्योंकि C L minus negatively charge है तो एनोड की तरफ जाएगा, और सी एल माइनस का क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन। और जो एन ए प्लस है वो मेरा कहाँ जाएगा, कैथोड की तरफ, इसका क्या होगा, रिडक्शन। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार होंगे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, क्योंकि बार बार पढ़ने पड़ेंगे हमने जितने भी सेल आएंगे आगे, तो इसलिए इसको ध्यान से कर लें। क्लोरा-, क्लोराइड है, इसका क्या होगा, ऑक्सी, ये एक इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, तो ये प्राइमरी चेंज भी इसको बोल दिया जाता है। तो न्यूट्रल क्लोर-, क्लोराइड बना दिया इसने, तो क्या होगा, अब क्लोराइड तो क्या है बच्चों, ये एग्जिस्ट ही नहीं करता ना, सी एल टू एग्जिस्ट करता है। तो हम इसकी एक बार और सी एल से रिएक्शन करवा देंगे, सी एल टू बन जाएगा। या फिर आप इसको ऐसे मत याद रखो, आप इसको डायरेक्ट याद रखो, एनोड पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन। कैसे होगा, टू सी एल, पहले ही टू से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे सी एल टू लिख दो, क्योंकि डायटोमिक होता है, ब्रोमीन है, क्लोरीन है, फ्लोरीन है, पूरी फैमिली डायटोमिक होती है ये। तो आप स्टार्टिंग में ही टू से मल्टीप्लाई कर दें, इलेक्ट्रॉन भी कितने हो जाएंगे यहाँ पे, टू हो जाएंगे। तो ये होगी oxidation half reaction, understand. Cathode पे क्या होगा भाई, यहाँ पे कैथोड हमारा है जो तो देखिए कैथोड पे क्या होगा, यहाँ पे कैथोड पे होगा भी रिडक्शन, बेसिक सी बात है। कैथोड पे रिडक्शन किस प्रकार होगा, देखो एन ए प्लस था, कैटायन था, तो क्या करेगा, गेन करेगा इलेक्ट्रॉन, एन ए बना देगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इसमें दो इलेक्ट्रॉन, इसमें एक इलेक्ट्रॉन, तो टू से मल्टीप्लाई कर लो। बताया था ना मैंने, एक इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पे सेम होंगे तभी ओवरऑल रिएक्शन आ सकेगी। टू से मल्टीप्लाई करूँगा मैं तो ये रिएक्शन तो एज इट इज़ है, यहाँ पे टू एन ए प्लस हो जाएगा, यहाँ पे टू इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, यहाँ पे टू एन ए हो जाएगा। अब इसको ऐड कर दो, two N A plus two C L minus, और यहाँ पे क्या आ जाएगा टू एन ए और two C A C L two. ये मेरी बन गई ओवरऑल रिएक्शन। इस तरह से होता है बच्चों electrolysis किस केस में, जब हमारा एक्वस, जब हमारा क्या हो, मोल्टन एन ए सी एल हो, एक्वस नहीं मोल्टन। आगे चलिए, अब एक क्वेश्चन आपके लिए है, आप electrolysis करके दिखाएं मेरे को मैग्नीशियम ब्रोमाइड का मोल्टन स्टेट में। तो आप कोशिश करना बच्चों, इस वीडियो को स्टॉप कर देना, पॉज कर दो वीडियो को और यहाँ पे करके देखो इसको एक बार, इसको खुद करके देखें, ट्राई योर सेल्फ। वैसे मैंने समझाया हुआ आगे, बट आप इसको खुद करके देखें, नॉलेज ज़्यादा होगा आपको। इसी तरह से प्रोसेस यूज़ करोगे, सेल बनाने की ज़रूरत नहीं, अगर कहोगे तो आप बना देता हूँ इसमें। देखो ये प्लेटिनम का सेम थिंग है, ये एनोड है पॉजिटिवली चार्ज है, ये कैथोड है नेगेटिवली चार्ज है। अब की बार इसमें क्या कैसे आयन है बच्चों, मैग्नीशियम ब्रोमाइड के। जब मैग्नीशियम ब्रोमाइड टूटेगा तो क्या बनाएगा, M G two plus. M G two plus किसकी तरफ जाएगा, एनोड की तरफ, इसकी तरफ जाएगा ना, कैथोड की तरफ। एम जी टू प्लस यानी इसके ऊपर क्या होगा, रिडक्शन। और टू बी आर माइनस कहाँ जाएगा बच्चों, टू बी आर माइनस जाएगा एनोड की तरफ हमारा, और इस पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन। तो लिख सकते हैं आप main reactions, two B R minus है तो क्या होगा, B R two plus two electrons हो गया neutralise. M G two plus, अब की बारी सेम इलेक्ट्रॉन है तो कट जाएंगे, ऐड हो जाएगा, यहाँ पे जोड़ दो M G two plus two B R minus, और यहाँ पे क्या है एम जी, और प्लस कितना हो जाएगा वो यहाँ पे बी आर टू। ये बन गया मेरा ओवरऑल रिएक्शन। एक बार वीडियो को पॉज करें और इसको भी आप ऐसे ही करके देखें, ये खुद करके देखें, ट्राई योर सेल्फ, यानी electrolysis ऑफ एल्यूमिनियम क्लोराइड। तो देख लें इसको भी मैं बता देता हूँ आपको। उसी तरह से सेल बनाओगे, सेल बनाओगे तो एनोड हमारा हो जाएगा, कैथोड हो जाएगा। एनोड पे पॉजिटिव चार्ज है इन केस, बिकॉज बैटरी का टर्मिनल पॉजिटिव यहाँ पे जुड़ा हुआ है इसी से, इसलिए पॉजिटिव चार्ज है, अंडरस्टैंड। तो बताओ कैसे आयन बनेंगे अब की बारी, जब ये टूटेगा तो एल्यूमिनियम थ्री प्लस आयन इधर जाएंगे नेगेटिव चार्ज की तरफ, एल्यूमिनियम थ्री प्लस आयन, और थ्री सी एल माइनस कहाँ जाएंगे बच्चों, इधर जाएंगे, जिसकी वजह से ऑक्सीडेशन और रिडक्शन होगा। एनोड पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन। आप देख सकते हैं two C L minus two electron, और इसने लॉस कर दिया, सी एल टू बना दिया। आगे पीछे लिख सकते हो, कभी घबरा जाओ।
यहाँ पे थ्री को छोड़ो, इग्नोर करो। यहाँ पे क्या है अब नीचे, अब सेकंड कैथोड पे क्या होगा बच्चों, यहाँ पे कैथोड पे एल्यूमिनियम थ्री प्लस यानी ए एल थ्री प्लस था मेरा, तो ये क्या करेगा कैथोड पे, ये इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। कितने इलेक्ट्रॉन गेन किए, तीन इलेक्ट्रॉन, एल्यूमिनियम बना दिया। तो अब देखो ध्यान से देखें एक बार, क्या इलेक्ट्रॉन बैलेंस है, यहाँ पे टू इलेक्ट्रॉन्स है, यहाँ पे थ्री इलेक्ट्रॉन है। अगर मैं इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ सिक्स इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, और मैं इसको टू से मल्टीप्लाई कर दूँ यहाँ भी सिक्स इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो आप इस होल प्रोसेस को, कंप्लीट रिएक्शंस को, इस पूरी रिएक्शन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दे, इस पूरी रिएक्शन को टू से मल्टीप्लाई कर दे, और क्या आएगा देखो नीचे मैंने लिखा है, एक जब ऊपर वाली को रिएक्शन को करोगे थ्री से मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा, नीचे वाली को करोगे तो ये आ जाएगा। इस सिक्स इलेक्ट्रॉन से सिक्स इलेक्ट्रॉन कट आउट हो गए, तो बताओ क्या बन गया अपना, six C L minus two L plus two L three plus, यहाँ पे थ्री प्लस लिख लेना, प्लस का साइन लगा लेना भाई, यहाँ पे two A L three plus लगा लेना, ये भूल गया मैं लगाना इसको। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, three C L two plus two L, overall reaction हो गई भाई। अब कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा बिल्कुल बच्चों आपको इजीली। एक केस और पढ़ेंगे हम इसका, अगर इन केस ऑफ मोल्टन ना दिया गया हो, एक्वस इलेक्ट्रोलाइट दिया गया हो, तो कंडीशन कुछ और हो जाती है। एक्वस का मतलब बच्चों क्या होता है, जो बीकर हमने लिया था, जो इलेक्ट्रोलाइटिक ये हमने लिया था, इसके अंदर क्या है बच्चों, अब की बारी एक्वस एन ए सी एल है। मतलब पहले क्या होता था इसमें, बस एन ए प्लस और सी एल माइनस के ही आयन होते थे, बट अब एक्वस है तो पानी भी होगा, और पानी होगा तो पानी किस में टूटेगा, एच प्लस और ओ एच माइनस में। इसलिए मैंने ऊपर लिखा है अब की बारी थोड़ा सा कंपटीशन है चार्ज के अंदर, आयनों के अंदर, एन ए प्लस भी है, सी एल माइनस भी है, एच प्लस भी है, ओ एच माइनस भी है, किसका ऑक्सीडेशन होगा किसका रिडक्शन होगा, ये जरूरी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। तो चलिएगा समझ लीजिएगा किस प्रकार से प्रोसेस हमारा आगे बढ़ता है, ये इसको ध्यान से समझें, बिकॉज ये कई केसेस में यूज हम यहाँ पे करते हैं इसको, ठीक। तो देखिएगा यहाँ पे क्या है एक्चुअली, केस फर्स्ट माना मैंने कौन सा कि एक्वस, देखो बच्चों क्या है ये, एक्वस इलेक्ट्रोलाइट मैंने लिया है, electrolysis of N A C L aqueous with platinum electrode. तो यहाँ पे भी बच्चों दो केस होंगे, एक केस है कंसनट्रेटेड एन ए सी एल हो, दूसरा केस है डाइल्यूट एन ए सी एल हो। तो हम फर्स्ट फर्स्टली डिस्कस करते हैं कंसनट्रेटेड अगर एन ए सी एल है, अगर वो एक्वस है तो क्या सिचुएशन होगी। तो देखो जब एन ए सी एल टूटेगा तो किस में टूटेगा, एन ए प्लस और सी एल माइनस में। एच टू ओ टूटेगा तो किस में टूटेगा, एच प्लस और ओ एच माइनस में। तो ध्यान से देखना आप इसको। तो बताओ एनोड पे क्या होगा, अब इस सिचुएशन में क्या होगा, सिचुएशन गड़बड़ा जाएगी हमारे पास, और हमने थोड़ा सा एक, एक एडवांस टॉपिक पढ़ना पड़ेगा इसके लिए, और ये टॉपिक मैं अलग से भी करवाऊंगा आपको, टेंशन मत लेना आप इसकी। तो ये है एक इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बच्चों, क्या पढ़नी पड़ेगी हमने इसके लिए? इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। एक ऐसी सीरीज होती है हमारी electrochemistry में जिसके अंदर क्या है, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल यानी स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल को रखा गया है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल के, यानी स्टैंडर्ड, क्या बोला मैंने, ऐसी सीरीज जिसमें स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल को बढ़ती वैल्यू के आधार पर रखा गया है। ऊपर से नीचे अगर मैं जाता हूँ तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यू इंक्रीज करती है। ये लिख दिया भाई मैंने आप पे। स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल मेरा क्या है, ऊपर से नीचे बढ़ता है, और ऑक्सीडेशन रिडक्शन में ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या है, ऊपर बढ़ता है। अगर ऊपर जाता हूँ तो मैं नीचे से, और रिडक्शन पोटेंशियल मेरा ऊपर से नीचे जाता हूँ तो बढ़ता है। तो ये एक सीरीज हमारे पास है। थोड़ी सी सीरीज बताइए, बहुत बड़ी होती है ये, जो हमारे काम की है इतनी ही है। Lithium, sodium, zinc, iron, hydrogen, copper, silver, chloride ion, hydroxide ion, nitrate ion, sulphate ion, fluoride ion. सबसे ऊपर होते हैं लिथियम, सबसे नीचे होते हैं फ्लोराइड। तो सबसे मतलब नीचे वाला है ना, उसका रिडक्शन पोटेंशियल सबसे ज़्यादा किसका है, फ्लोराइड का। और ऑक्सीडेशन पोटेंशियल सबसे ज़्यादा किसका है बच्चों, बताओ, लिथियम का। बस इतना याद रखो आप, ठीक है। तो अब आप इस केस में आओ, चलो देखो अब समझ जाएँगे आप। एन ए सी एल ये टूट गया, इस तरह के आयन बने इसमें, तो क्या होगा, एनोड पे क्या होगा बच्चों, एनोड पे कंपटीशन होगा अभी क्या, एनोड पे दो तरह के आयन जाएँगे अब की बारी। एनोड मेरा यहाँ पे कैसा था, पॉजिटिव था, तो दो तरह के नेगेटिव आयन बच गए ना इसमें। जब मैंने बीकर में डाला तो चार आयन बन गए यहाँ पे, एक तो ओ एच माइनस, एक सी एल माइनस, एक एन ए प्लस और एक एच प्लस, ठीक है। तो इनका कंपटीशन, अब नेगेटिव आयन तो कहाँ जाएँगे, एनोड की तरफ, क्योंकि पॉजिटिव है एनोड, तो O H minus C L minus ऊपर की तरफ जाएँगे। अब देखो कैथोड की तरफ कौन जाएँगे बच्चों, एन ए प्लस और एच प्लस। तो बताओ इसका ऑक्सीडेशन, इसका ऑक्सीडेशन होगा ओ एच माइनस का या क्लोराइड माइनस का, तो ये सीरीज में देखेंगे हम। अब ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ऊपर बढ़ रहा है, तो बताओ किसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा है, ओ एच माइनस का या सी एल माइनस का। ये रहा देखो, यहाँ पे ओ एच माइनस नीचे है और सी एल माइनस ऊपर है, तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल यहाँ पे ऑक्सीडेशन हुआ ना, इसलिए मैं ऊपर वाली चीज़ को लेके चला हूँ। तो बताओ ऑक्सीडेशन पोटेंशियल किसका ज़्यादा है out of these two, O H minus और सी एल माइनस में, तो सी एल माइनस का ज़्यादा है ना, तो ऑब्वियस बात अभी क्या होगा, सी एल माइनस का यहाँ पे रिडक्शन क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। ये चीज़ तो हमने समझ ली। दूसरा और समझते हैं, चलो कैथोड पे क्या है, रिडक्शन होता है, तो रिडक्शन पोटेंशियल किसका ज़्यादा है। अब रिडक्शन पोटेंशियल तो ऊपर से नीचे बढ़ता है, ऑक्सीडेशन तो हालाँकि ऊपर बढ़ता था लेकिन रिडक्शन पोटेंशियल नीचे बढ़ता है। तो बताओ ये देखो सोडियम तो यहाँ पे है, कितना ऊपर है सोडियम, और दूसरा कंपटीशन किसके साथ है इसका, एच प्लस के साथ। सोडियम ऊपर है, एच प्लस ये रहा, एच नीचे है। तो बताओ किसकी वैल्यू ज़्यादा हुई, बोलो किसकी रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू ज़्यादा है, एच प्लस की। किसकी ज़्यादा है, एच प्लस की। तो इस कंपटीशन में कौन जीत गया, यहाँ से जीत गया क्लोराइड आयन, यहाँ से जीत गया हाइड्रोक्साइड हाइड्राइड, ये हमारा H plus ion, hydrogen ion, ठीक है। तो चलिए अब हम समझ गए ना आप इस बात को क्लियरली। देखो थोड़ा सा पिछले टॉपिक से थोड़ा सा टिपिकल है ये, क्योंकि यहाँ पे एक्वस आ गया ना, वाटर भी आ गया। पहले मोल्टन था, मोल्टन में वाटर की कोई ज़रूरत नहीं थी, केवल दो ही तरह के आयन थे और इजीली हो गया था। तो बताओ यहाँ पे ऑक्सीडेशन होगा किसका, क्लोराइड का। क्लोराइड मैंने बताया था अकेला क्लोराइड लाई नहीं करता तो सी एल टू लेना पड़ता है, तो सी एल टू से क्या होगा, two C L minus oxidation होगा तो सी एल टू और टू इलेक्ट्रॉन क्या होगा, गेन करेगा ये। एट कैथोड, कैथोड पे क्या होगा बच्चों, अब बताओ कैथोड पे क्या होगा, रिडक्शन किसका, हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन भी अकेला लाई नहीं करता, हाइड्रोजन भी हमेशा एच टू लाई करता है, तो यहाँ पे एच टू बन जाएगा और ये दो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, गेन करेगा। दोनों को मैं ऐड करूँगा, इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन कैंसिल आउट हो जाएँगे, ऐड करूँगा तो क्या आ जाएगा, टू, यहाँ पे देख सकते हो आप टू एच प्लस ये रहा, टू सी एल माइनस ये रहा, और यहाँ पे सी एल टू ये रहा और एच टू ये रहा। तो ये रिएक्शन मेरी कंप्लीट हो गई। अब कई बच्चों के माइंड में आएगा उस बीकर में तो गड़बड़ हो गई भाई, उस बीकर में क्या था, उसमें तो कई तरह के आयन थे अपने, आप देख रहे हैं ना, उसमें तो ये आयन भी तो थे। चलो एन ए सी एल तो हमने ले लिया, N A plus C L minus, लेकिन उसमें एच टू ओ भी तो टूटा था और ओ एच आयन भी तो थे उसमें। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि एन ए आयन तो यूज ही नहीं हुए ना यहाँ पे, तो आप इसमें क्या लिख सकते हो, यहाँ पे टू एन ए ओ एच और लिख सकते हो, क्योंकि दो एन ए आयन ये रहे बच्चों और दो एच आयन ये रहे, क्योंकि जब बीकर में टूटे थे ना ये आयन तो टूटे थे ये भी, तो ये इस, इस रिएक्शन के मीडियम को बेसिक बना देते हैं। तो आपसे कोई पूछ लेना कि पीएच क्या होगा जब ओवरऑल रिएक्शन होगी, एक्वस एन ए सी एल लिया जाएगा और उसका electrolysis होगा, तो बताओ पीएच पे क्या प्रभाव पड़ेगा, then the pH will be rises. PH यहाँ पे क्या होगा, इंक्रीज करेगा, और इंक्रीज क्यों करेगा, क्योंकि बेसिक मीडियम हो गया, आप देख सकते हैं एन ए ओ एच की वजह से इसकी पीएच वैल्यू बढ़ जाएगी, सॉल्यूशन बेसिक हमारा बनेगा। अंडरस्टैंड? तो ये चीज़ आपको बतानी इसमें ज़रूरी थी, कंपलसरी थी। तो आप इसको अगर समझ में ना आए तो एक बार और देख ले बच्चों, क्योंकि बहुत ज़रूरी चीज़ है ये। अगला जो टॉपिक हमारा है लेड स्टोरेज बैटरी का और वेरियस सेल आएँगे अब इस चैप्टर में, तो वो तभी समझ पाओगे जब ये कंसेप्ट क्लियर होंगे आपके, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो चलिए आगे चलते हैं। अब अगर मैं ले लेता हूँ थर्ड केस मेरा, नेक्स्ट केस सॉरी, इसी का दूसरा केस, जब एन ए सी एल एक्वस है, लेकिन अब की बारी डाइल्यूट के केस में, ये ऊपर वाला क्या था, कंसनट्रेटेड के केस में। कंसनट्रेटेड का मतलब वहाँ पे क्या था, जो हमने कंसंट्रेशन उसकी कम ली थी। डाइल्यूट का मतलब बच्चों यहाँ पे क्या है, पानी बहुत ज़्यादा लिया है। अब की बारी सिचुएशन और क्रिटिकल हो गई है। जो हमारी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज यहाँ लिखे हुए थे हम ऊपर, ये वाली सीरीज क्या ये अब काम करेगी इस केस में, तो हम देखते हैं ये काम करती है ओनली कंसनट्रेटेड के केस में बच्चों, याद रखना। ये डाइल्यूट के केस में काम नहीं करेगी, क्योंकि डाइल्यूट में H प्लस आयन की कंसंट्रेशन और ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन इतनी ज़्यादा हो जाती है कि ये सीरीज वहाँ पे काम ही नहीं करती फिर, ठीक है। तो चलिए देख लीजिएगा क्या बताया मैंने, in case of aqueous N A C L with platinum electrode dilute, अब की बारी हमारे पास है, तो जब डाइल्यूट होगा तो क्या कह सकते हैं, आयन तो उसी तरह के बनेंगे ना, लेकिन अब की बारी ये जो आयन है ना, ध्यान दो, ये जो आयन्स हैं हाइड्रोजन और हाइड्रोक्साइड आयन, क्योंकि वाटर यहाँ पे ज़्यादा है अब की बारी, तो due to large amount of large quantity of water we can say that anode पे क्या होगा, कंपटीशन में कौन जीतेगा बच्चों अब की बारी बताओ, अब की बार कंपटीशन सी एल माइनस हार गया, क्योंकि ओ एच माइनस ज़्यादा है, इसकी वजह से यहाँ पे इसकी कंसंट्रेशन इतनी ज़्यादा है कि ऑक्सीडेशन इसी का होगा। समझ गए ना अब आप? कैथोड पे क्या होगा, दो चीज़ हैं, N A plus H plus. अब की बार कौन कंपटीशन जीतेगा? पिछली बार तो एन ए प्लस जीता था उस सीरीज के आधार पर, लेकिन अब की बार सीरीज काम ही नहीं करेगी क्योंकि एच प्लस इतना ज़्यादा है, किसी का क्या होगा यहाँ पे रिडक्शन होगा। तो आप कर दें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, समझे कैसे होगा। ओ एच माइनस था, क्या बनेगा ओ एच, और इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया। लेकिन आप जानते हो कि एच, ये ओ एच है जो, ये ऐसे लाई नहीं करता, एच टू ओ की फॉर्म में लाई करता है। तो मैंने इसको क्या बना दिया, दो बार लिख दूंगा मैं, O H plus O H क्या हो जाएगा H two O plus O. लेकिन ये ओ भी अकेला लाई नहीं करता, तो क्या लिखेंगे, एक और ओ जोड़ देंगे, ओ प्लस ओ, ये बन जाएगा अपना ओ टू, है ना। लेकिन ये चीज़ आपको इसमें पजल नहीं होना बिल्कुल भी। देखो समझो कैसे लिखेंगे हम इसको, बेसिकली हम इसको किस प्रकार से लिखेंगे। जनरली ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि जब भी ये रिएक्शन मेरी हो जाएगी तो आप उसको एक ही ट्रिक से याद रख लें कि किस प्रकार आप इसको लिखें। इसलिए हम नीचे इस रिएक्शन को लिखेंगे। यहाँ पे देखो फोर ओ एच, कितने ओ एच हो गए बच्चों, इनको ऐड कर दो भाई, फोर ओ एच माइनस, जब भी, भी मैं इसमें क्या करूँगा, अब यहाँ पे जब इसको हम क्या करेंगे, फोर इलेक्ट्रॉन इसमें लॉस हो जाएंगे और टू एच टू ओ बन जाएगा अपना और ओ टू बन जाएगा। तो इस रिएक्शन को आप ऐसे याद रखें, हर केस में ऐसे याद रखें, बल्कि तोड़ के ना याद रखें। तो बताओ क्या होगा यहाँ पे, इस वाले का क्या होगा अब रिडक्शन, रिडक्शन होगा तो two H plus, two H plus में टू इलेक्ट्रॉन ऐड कर दिए मैंने, एच टू बन गया। और इसको भी मैं क्या करूँगा, बैलेंस करूँगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा मेरे पास। अब देखो यहाँ फोर इलेक्ट्रॉन थे तो यहाँ पे भी फोर इलेक्ट्रॉन करने पड़ेंगे, तो टू से मल्टीप्लाई कर दें आप, इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दें तो four H plus four electron two H two, दोनों को ऐड करोगे बच्चों तो क्या आएगा बताओ, फोर एच प्लस ये लिख दिया हमने भाई, और फोर ओ एच यहाँ पे था मेरा, ये बनाया था मैंने फोर ओ एच माइनस, तो यहाँ पे आ जाएगा टू एच टू, है ना, टू एच टू, और यहाँ पे टू एच टू ओ, ये रहा टू एच टू ओ और प्लस ओ टू। अब ध्यान से देखें ये क्या है, फोर एच प्लस है और ये फोर ओ एच माइनस है, तो यहाँ पे कितना वाटर मॉलिक्यूल हो गया बच्चों, यानी चार वाटर के मॉलिक्यूल हो गए फोर एच टू ओ, इधर टू एच टू ओ है, जब इधर से फोर एच टू ओ इधर आएंगे तो क्या हो जाएगा, चार में से दो गया दो, तो टू एच टू ओ ही बचेंगे ना यहाँ पे इधर की तरफ, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, एच टू तो गया यहाँ से, two H two plus O two. तो देखो ये रिएक्शन इस तरह से ELECTROLYSIS हो गया वाटर का, यहाँ पे देखा ना आपने, here water is a electrolysed, ठीक है, वाटर का ELECTROLYSIS यहाँ पे हो गया हमारे पास सिंपली, ठीक है।
तो चलिए आगे चलते हैं इसमें, आगे क्या चलते हैं भाई, टॉपिक पूरा हो गया। और ये टॉपिक आपको क्या करना है, पढ़ के देखना है अच्छी तरह से। एक बार में वीडियो समझ में ना आए तो प्लीज़ इसको दोबारा देखें, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है। और जो नेक्स्ट टॉपिक हमारे काफ़ी सारे टॉपिक इस वीडियो पे डिपेंड करेंगे, इसलिए मैंने ये वीडियो पहले बनाई है। बल्कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ का टॉपिक था पहले, लेकिन उसको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ का टॉपिक हम बाद में भी पढ़ सकते हैं, पहले आपको ELECTROLYSIS करने आने ज़रूरी हैं। तो आप ELECTROLYSIS करके देखें, अपनी बुक की हेल्प लें या फिर किसी का भी ELECTROLYSIS करके देखें, प्रैक्टिस करें और इसको सॉल्व करें। और तब तक के लिए अगला लेक्चर हम बनाएंगे कल फिर। Thank you, have a nice day.